अगर आपके internet या पीसी की स्पीड काफ़ी स्लो है तो इस वीडियो कंप्लीट वॉच करें और internet गार्बेज फाइल को डिलीट करें। तो सबसे पहले हम माई Computer पर डबल क्लिक करेंगे। इस बॉक्स में हमने फाइंड आउट करना है व्यू। इसके ऊपर अप्लाई करने के बाद ऑप्शन में आना है। सिंपल सा काम है, प्राइवेसी में दोनों बॉक्स में चेक करना है और क्लियर हिस्ट्री करना है, cookies को रिमूव करना है। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ओके पर अप्लाई करेंगे और कैंसिल करेंगे इस बॉक्स को। इसके बाद हमने आना है रन कमांड में। रन कमांड में आने के बाद यहाँ पर सिंपल सी एक कमांड टाइप करनी है, परसेंटेज टेम्प परसेंटेज। तो internet की तमाम जो फाइल्स हैं इससे हमने रिमूव करनी है। तो ये बॉक्स कुछ इस तरह से एल्यूमिनेट होगा। इसको कंट्रोल ए करना है और डिलीट करना है। डिलीट करने के बाद कंटिन्यू करना है। जैसे ही हम इसको कंटिन्यू करेंगे तो हमारी जितनी भी वायरसेस वाली फाइल हैं या internet की जो गार्बेज फाइल्स हैं वो रिमूव हो जाएंगी और रिमूव होने के बाद ये रिसाइकल बिन में शिफ्ट हो जाएंगी। इसके बाद हमने क्या करना है, फिर आना है रन कमांड में और यहाँ पर हमने टाइप करना है prefetch. जो भी हम डाटा यूज़ करते हैं या आ, कोई भी हम अपने पीसी में वर्क करते हैं तो उसकी जो कैशे फाइल्स हैं वो prefetch files में कन्वर्ट होती हैं और हमारे पीसी को स्लो करती हैं, internet को स्लो करती हैं। तो इन तमाम फाइल्स को भी हमने कंट्रोल ए करना है और डिलीट करना है। इन तमाम फाइल्स को सेम इसी तरह से आपने डिलीट करते जाना है। जैसे ही ये डिलीट होगी हम इस बॉक्स को क्लोज़ करेंगे, स्किप करेंगे, क्लोज़ करेंगे। इसके बाद फिर हमने आना है रन कमांड में। तमाम वर्क हमने रन कमांड में ही करना है। यहाँ पर हमने टाइप करना है क्लीन एम जी आर। तो क्लीन एम जी आर टाइप करने के बाद ओके के बटन पर अप्लाई करेंगे और इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से अपीयर होगा। ओके के बटन पर अप्लाई करेंगे। सिंपल सा बॉक्स है ये डिस्क क्लीन अप का। इसके ऊपर हमने क्या करना है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करना है। जो फर्स्ट चेक है इसको अनचेक करना है, बाकी तमाम में हमने चेक करके ओके के बटन पर अप्लाई करना है और डिलीट फाइल करना है। जैसे ही हम डिलीट फाइल करेंगे तो हमारी जितनी भी गार्बेज फाइल हैं internet से रिलेटेड और हमारे पीसी से रिलेटेड तो वो डिलीट हो जाएंगी। कंटिन्यू के बटन पर अप्लाई करना है, इसको परमिशन देनी है डिलीट करने की। तो जैसे ही हम इसको कंटिन्यू करेंगे तो तमाम फाइल जो है वो डिलीट होना कंटिन्यू हो जाएंगी, यानी कि शुरू हो जाएंगी। तो इस तरह हम इसको डिलीट कर देंगे। इसके बाद हमने अपने ब्राउज़र को ओपन करना है और थ्री डॉट के ऊपर हमने क्लिक करना है, सेटिंग में आना है। जैसे ही हम सेटिंग में आएंगे तो लेफ्ट साइड पर हम फाइंड आउट कर सकते हैं प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, इसके ऊपर अप्लाई करना है। जैसे इसके ऊपर अप्लाई करेंगे तो ये क्लियर जो हिस्ट्री है इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से अपीयर होगा हमारे पास, यानी कि ब्राउज़र हिस्ट्री। इसकी हमने सेटिंग जो करनी है तमाम के ऊपर हमने चेक करना है, सिर्फ पासवर्ड और पासवर्ड के ऊपर हमने या ऑटोफिल के ऊपर क्लिक नहीं करना। तो इसकी तमाम जो सेटिंग है ऑल टाइम पर हमने सेट करनी है। सेट करने के बाद सभी के ऊपर चेक के बटन पर क्लिक करना है और डाटे को क्लोज़ करना है, तो तमाम cookies जो हैं वो रिमूव हो जाएंगी। इसके बाद फिर हमने रन कमांड में आना है। यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क है, सी एम डी टाइप करना है। सी एम डी टाइप करने के बाद आपने क्या करना है, जो आपका Ip address है, जो कि हमारा डाटा जो है इसको एक internet का प्रोटोकॉल है जिससे हम अपनी वेबसाइट तक रसाई करते हैं, इसको हमने क्या करना है, रिमूव करना है। I P config slash flush D N S type करना है, इंटर करना है और ये तमाम रिजॉल्वर कैशे जो हैं वो रिमूव हो जाएंगी। इसके बाद बॉक्स को क्लोज़ करेंगे और अपने पीसी को रीस्टार्ट करेंगे।